शुद्ध जेश्ट सुक्लपक्ष शुक्रवार नौमी तिथी सुर्योदय के पहले ही समाप्थ हो रही है तत्पस्चात पूरे दिन दस्मी तिथी लगी रहेगी चंद्रमा चित्रा नक्षत्र में चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी मंगल देव है आज के जन में जातक सुन्दर शरीर वाले, धनी, संतोसी, विचारधारा वाले, धन, ऐस्वरे से युक्त और धार्मिक रूची रखने वाले होते हैं ऐसे जातक उच्च अभिलासी, महत्वा कांग्षी, संदर और कला में रूची रखने वाले और अद्भुता कर्सक सक्ती वाले होते हों ये कला और तक्निकी विश्यों में रूची रखने वाले आदर्सवादी और संगीत प्रेमी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, मंगल बुद्ध और सुक्र की इस्थिती अनुपूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा कन्या रासी में दो पहर पौने दो बज़े तक चलते रहेंगे तब पश्यात तूला रासी में प्रवेश कर जाएंगे मेश रासी के जातकों के लिए आज का दिन कारे उर्जा को बढ़ाने वाला होगा क्रिया सीलता और रात मिश्वास बढ़ा रहेंगे साजह दारी के काम लाफदायक रहेंगे और कारे छेतर के निरंतर विकास की मानसिक्ता बनी रहेंगी धन लाफ मन मुताबिक मिलता रहेगा मगर दो पहर बाद चंद्रमा तुला रासी में चले जाएंगे जिससे निर्णा लेने की छमता में सुधार, उत्साह भरपूर मात्रा में और रचनात्मक सक्रियता बढ़ी रहेगी फिर भी मन में संकालू, प्रवृत्ती और धन हानी की आसंका बनी रहेगी महत्पूर निर्णे दो पहर के बाद लेना चाहिए निजी संबन प्रगाड होंगे और सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का समय अनुपूल रहेगा ब्रिश रासि के जात्कों के लिए कारी उर्जा में उतार चढ़ाओ बना रहेगा चंद्रमा मंगल के नक्षतर में चल रहे हैं निर्णे लेने में आक्रोस और जल्दबाजी संभावित है स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए और अनावस्य खर्च का संकेत मिलता है हाला कि आर्थिक लाव के इस्तिती मन मुताविक बनी रहेगी मगर पहले की चली आ रहे ही यो अजनाय प्रभावित नहीं होंगी और आपका कारे सुचारू ढंक से चलता रहेगा साजेदारी के लिए आज का समय उप्यूप्त नहीं होगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा सैक्षनी कार्यों में प्रयास जारी रखें और संतान संबंधी सुभ समाचार मिल सकता है मिथुन राशी के जात्कों के लिए चंद्रमा का मंगल के नक्षतर में होना प्रतिकूल माहौल को कस्तूत कर सकता है मानसी को तेजना और स्वास संबंधी जटिलताएं संभावित है मगर आर्थिक लाफ में सहयोग बना रहेगा संतान संबंधी मामलों में और आवस्यक संसाधनों के उद्देश से निवेश्ट की स्थिती संभावित है मगर साम के बाद का समय कारी उर्जा मेहरास आत्म विश्वास की कमी और भहमात्मा की स्थिती के उतार चड़ाव में बीतेगा महत्पूर निर्णे सोच समझ कर धैर और सहयम से लेना चाहिए संतान संबंधी आत्मिश्वास में प्रिद्धी होगी और विद्ध्यात्यों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा करकरास के जात्कों के लिए आज का दिन लाह दायक सिद्धोगा प्रबल, शारिरिक, उर्जा और सकारात्मक मानसिक इस्थिती बनी रहेगी प्रभावशाली इच्छा सकती आपके हर कामों को सरल और सुविधा जनक रूप से संपन करने के लिए सक्षम होंगे धर्ग रिहस्ती और कारेच्षेट से संबन्धी जिम्यदारी का संकेत मिलता है और पूरे दिन व्यस्ता का माहौल बना रहेगा आर्थिक लाव की इस्थिती मन मुताविक बनी रहेगी कुछ मामलों में भ्रहम और दोसा रोपन की इस्थिती संभावित है संतान संबन्धी मामलों में कुछ चिंता लगी रह सकती है और अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सिंग राशी के जात्कों के लिए चंदरमा का मंगल के नक्षतर में होना सकारात्मक रूप से अधिकतर मामलों में सुफ फलदाई होगा महत्पूर्ण कामों में आपके रचनात्मक प्रयास तार्थक होंगे और कारे छेतर में विकास की मानसिखता बनी रहेगी साजेदारी के कामों में लाव संभव है और नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव मिलते रहेंगे आर्थिक लावमन मुताबिक बना रहेगा और नीजी संबन प्रगाड होंगे सरकारी कामों में सहयोग मिलेगा और रुके हुए काम संपन होंगे निद्यात्यों के लिए आज का दिन अन्कूल है सफलता संभावित है मगर स्वास संभन्दी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए कन्या रासिके जात्कों के लिए धन संभन्दी अपिर्चाएं पूरी होंगी और अचानक धन लाब का योग बनता है मित्रों वासायोगियों से भी लाब संभव है कार योजनाओं की निरंतर्था बनी रहेगी और नए प्रस्ताव सामिल होंगे साजेदारी सफल रहेगी नीजी निवेश के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा मगर दोपहरबाद, धन हानी, दोसारोपन, भ्रमात्मा की स्थिती मगर संतान संभंदी साहयोग का संकेत देता है विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखें और स्वास संभंदी आवसक सावधानी बनाए रखें तूला राश के जात्यों के लिए कारेश्यत की सावधानियां नियत्रित करने की प्रभृति और अतिरिक्त कारभार का संकेत मिलता है कारेच्छत के प्रति विकास की मांसिक्ता और नई कार्योजनाओं में ब्यस्तता बनी रहेगी प्रस्ताओं को लागू करना और उनका प्रबंधन सुचारू ढंक से होता रहेगा मगर आर्थिक लाफ सामान रहेगा पारिवारिक पेरणा और बुजुर्गों का आशिरवाद कामों को सरल बनाएंगे सरकारी कामकाज पूरे होंगे और साजेदारी सफल रहेगी स्वास संबन्धी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए बिद्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा बृष्चे क्राश के जात्कों के लिए अनावस्य खर्च की इस्थिती संभावित है निरने लेने की छमता में बृद्धी होगी कारे चमता का पूरा लाव मिलता जाएगा आत्मिश्वास बना रहेगा आठिक लाव के इस्थिती सामान रहेगी कारे च्षेत का बिश्थार होगा और साजेदारी सफल रहेगी मगर दोपहर बाद का समय नकारात्मक विचारों को जन्म देने वाला होगा अंचाही यात्रा की संभावना बनी रहेगी और निर्णे लेने की छमता में उतार चड़ाओ का संकेत मिलता है सुचारू ढंक से चल रहे हैं कुछ कामों में अवरोध की संभावना भी बनती है और संतान संबंधी मामलों में चिंता का माहौल बना रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा मगर मेहनत करनी पड़ेगी प्रयास जारी रखते है धनु राश्च के जात्कों के लिए आये संबंधी मामलों में सहयोग मिलेगा कारी उर्जा सकारात्मक रूप से बनी रहेंगे और पूरी निष्ठा से कारे छेतर में लगे रहेंगे नई योजनाओं के लावकारी प्रस्ताव सामने आएंगे और यथा संभव आप उनकों लागू करते जाएंगे मगर दोपहर बात बीचारों में अचानक परिवर्तन का दोर संभावित है निर्णा लेने की छमता प्रभावित होगी मगर सासन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा संतान संबंधी अनुकूलता बनी रहेगी वैवाहिक प्रस्ताव सफल रहेंगे मिद्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और स्वास्त संबंधी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए मकर राशी के जात्कों के लिए कारेच्षित के विकास और सुचारू ढंक से चलाते रहने की प्रभृत्ती बनी रहेगी और किसी समारोह में प्रतिनिधित्र करने का मोका मिलेगा आय संबंधी मामलों में सहयोग मिलेगा नीजी निवेश के लिए समय अनकूल है और साजेदारी के कामों में सफलता संभावित है मगर दोपहर के बाद का समय कारेच्षेत्र में अचानक गड़वड़ी या रुकावट का संकेत देता है और साजेदारी के कामों में साजिस की संभावना बनती है मगर सासन सप्ता का सहयोग और आपका आत्मिश्वास इन समस्यां को सुलजाने में सक्षम होंगे अध्यान अध्यापन में सफलता की उमीद बनती है वाद वीवाद से परहेच करें और स्वास संभन्दी सावधानी बनाए रखें कुमबर आपके जात्कों के लिए कारेच्षेत्र में सहयोग मिलेगा और रुके हुए काम संपन्ध होंगे आठीक लाव के स्थिति मन मुताविक बनी रहेगी और शासन सत्ताव अधिकारियों का शयोग मिलता रहेगा नई कारियोजनाओं में लावदाया की स्थिति बनी रहेगी नीजी निवेश के लिए समय अन्कूल रहेगा मगर दो पहर के बाद का समय ब्रहमात्मा के स्थिती को जन्म देगा उसाह में कमी और कामों में रुकावट का संकेत मिलता है अताह महत्पुर्ण निर्ने सोच समझ कर लेना चाहिए विध्याथियों को अध्यान अध्यापन में सफलता की संभावना बनती है प्रयास जारी रखें विवादित मामलों से दूर रहें और वयवाहिक मामले सफल रहेंगे मीन राशी के जातकों के लिए चंद्रमा आज आठमे घर में ब्रिहस्पति के साथ चल रहे है स्वास संबंधी जटिलता हैं मानसिक तनाओ मन में नकारात्मक विचारों का पैदा होना और कारे छेत में रुकावट का संकेत मिलता है कारी उर्जा में कमी और आत्मिश्वास में उतार चड़ाओ लगा रहेगा हाला की आए संबंधी मामले और नीजी निवेश के लिए समय अनकूल रहेगा चंद्रमा का मंगल के नक्षत्र का दिन भर मिला जुला फल मिलता जाएगा महतुपुन नेने कल के लिए टाल दें स्वास संबंधी जटिलताओं पर ध्यान रखें और मानसिक शांति के लिए ब्यायाम वायोगा करना चाहिए संतान संबंधी मामनों के लिए आज का दिन सामान रहेगा और अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाये